Fly so high, I'm hypnotized. What's up is down, what's left is right. Chasing stars and holding you. I can't see the end, but we'll see it through. What's up is down, what's left is right. Chasing stars and holding you.
आज मैं आप लोगों के साथ में शेयर करने वाली हूँ कि Wall Putty से आप home decor के आइटम कैसे बना सकते हैं। तो ये देखिए, एक DIY के लिए पहले मैंने ना Wall Putty का एक डो बना दिया है, जैसे हम आटा लगाते हैं उस तरीके से। इस Wall Putty के अंदर मैंने दो चम्मच तो डाले हैं फेविकॉल के और एक चम्मच डाला है इसके अंदर मैंने कुकिंग ऑयल। आप कोकोनट ऑयल भी डाल सकते हैं। और इसको जैसे हम आटा लगाते हैं उतना ही हमको मतलब टाइट ये है कि डो लगाना है, न तो ज़्यादा हार्ड लगाना है ना ही ज़्यादा लूज़ लगाना है। और अब क्या करना है कि इसको हम किसी आ, मतलब पॉलीथीन में ना बंद करके रख देंगे ताकि इसके अंदर कोई क्रैक्स नहीं आएंगे। तो चलिए बनाते हैं पहला वाला DIY. तो देखिए उसके लिए आ, मैंने ना कार्डबोर्ड को पेंट कर लिया है। तो जब तक वो डो रेस्ट में रहेगा, मतलब वो थोड़ा आ, मतलब आराम करेगा ना, जब तक मैं ये वाला DIY आप लोगों के साथ में शेयर कर देती हूँ। और जब ये कार्डबोर्ड पे वाइट पेंट सूख जाएगा उसके बाद साइड में मैंने लगा दी हैं कॉटन वाली डोरियाँ।
डोरी लगाने से ना इसके किनारों पे बहुत अच्छी फिनिशिंग आ जाएगी। और यहाँ आपसे मैं एक चीज़ बोलूँगी, अगर आपका कार्डबोर्ड पतला है तो दो कार्डबोर्ड को आप मतलब डबल कर लें या फिर कोई मोटा सा कार्डबोर्ड ले लें। तो अब क्या करना है कि बीचों बीच आपको एक स्क्वायर बनाना है, बिल्कुल सेंटर में बनाना, क्योंकि उसके बाद ये बहुत ही सुंदर डिज़ाइन बनेगा। अच्छा, ये जो DIY है ना, ये सारा जो है कि इसकी डिज़ाइनिंग के ऊपर ही डिपेंड करता है। जितना सुंदर आप डिज़ाइन डालेंगे उतना ही सुंदर ये बनकर आएगा। तो यहाँ देखिए जो स्क्वायर बनाया था उसकी जो लाइंस थी ना, उन्हीं को मैंने ऊपर की साइड में सरका दी हैं। आप देख पा रहे हैं, स्केल की सहायता से आप कीजिएगा, मेरे पास स्केल अभी था नहीं और रात हो गई थी और इसलिए फिर मैं स्टेशनरी के शॉप पे जा नहीं सकती। तो आ, कैसे भी करके आप बीच-बीच में ना एक सेंटीमीटर या एक इंच या आधा इंच, जैसे भी आपको जितना आपको गैप रखना है उसके अनुसार आप क्या करें, ऐसे लाइंस खींच लें। यहाँ पर मैं ज्योमेट्रिकल शेप्स हैं वो डाल रही हूँ दोनों ही कार्डबोर्ड के अंदर। आप चाहें तो इसके अंदर आप फ्लावर वाले डिज़ाइन भी डाल सकते हैं या फिर कोई बर्ड्स वगैरह भी ड्रॉ कर सकते हैं। तो जैसा भी आपको डिज़ाइन डालना है आप डाल सकते हैं। मैं यहाँ पर बिल्कुल ही बेसिक डिज़ाइन डाल रही हूँ जो कि बिगनर्स भी हैं या फिर बच्चे भी इसे बनाएं तो आराम से बना सकते हैं। तो एक देखिए मैंने ना वैसे बनाया था और एक यहाँ पर मैं फ्री हैंड ड्राइंग करूँगी। तो धीरे धीरे करके आप मतलब पेंसिल को ना हल्के हाथों से ऐसे राउंड राउंड कर दें
और अगर आपसे ऐसे नहीं होता तो ज्योमेट्री बॉक्स में जो जो ऐसे सर्कल बनाने का होता है ना, उससे भी आप ऐसे सर्कल बना सकते हैं। तो अगर आप ऐसे बनाएंगे तो भी बन जाएगा, धीरे-धीरे हो जाती हैं सारी चीज़ें, प्रैक्टिस करते रहने से सारी चीज़ें आ जाती हैं। तो अभी क्या करना है कि ऐसे आप धीरे-धीरे करके जैसे डिज़ाइन आपसे बन सकता है उतना बना लीजिए। बस इतना ध्यान रखिए कि हमको यहाँ पर मतलब सर्कल ही ड्रॉ करना है। और अब ये देखिए जितने भी सर्कल बन सकते हैं पूरे इस कार्डबोर्ड के ऊपर उतने आप सर्कल बनाते जाएं। जितना बड़ा आपका कार्डबोर्ड है, मान लीजिए और भी बड़ा है, तो उसमें भी आप ऐसे ही राउंड राउंड करते हुए आगे बढ़ाते जाएं। तो ये बहुत ही सुंदर बनेगा। जब आप लास्ट में इसका लुक देखेंगे तो बहुत ही खूबसूरत ये है कि wall decor रेडी होगा। और हाँ दोस्तों, मेरी ना पूरी कोशिश रहती है कि उसे जो भी चीज़ मैं बनाती हूँ उसे मैं अच्छे से एक्सप्लेन करूँ। देखिए, चाहे स्टिचिंग करती हूँ या इस तरीके के जो DIY बनाती हूँ या कोई पेंटिंग, कुकिंग कुछ भी बनाती हूँ, उसमें एक दिन में कोई परफेक्ट नहीं बनी हूँ। धीरे-धीरे करके मैंने सारी चीज़ें मतलब हासिल की हैं। इसीलिए जो भी चीज़ें मैं आप लोगों के साथ में शेयर करती हूँ ना, वो सारे मेरे एक्सपीरियंस ही होते हैं। तो अब ये देखिए डिज़ाइन हमारा रेडी हो गया था।
और अब इस कुप्पी के अंदर ना मैंने पुट्टी, फेविकॉल और पानी डाला है, थोड़ा सा मैंने ऑयल डाला है। ऑयल डालने से क्या होता है कि वो उसका फ्लो होता है ना, वो थोड़ा स्मूथ हो जाता है। तो इन चीज़ों को घोल लिया है और एक फ्लोई कंसिस्टेंसी में हमको इसको बना लेना है और किसी भी कुप्पी के अंदर इसको भर देना है। और कुप्पी को भरने के बाद आप इसको जो भी आपने लाइंस ड्रॉ करी हैं उसके ऊपर आप मतलब चलाते जाएं। अच्छा, यहाँ पर अगर आपसे बाई चांस कहीं ज़्यादा निकल जाती है या आ, मतलब कुछ गड़बड़ हो जाती है ना, तो आप क्या करें कि ब्रश से आप उसको आ, उसके किनारे किनारे से आप ऐसे चला दें, तो ये बहुत ही अच्छे से एक ही लाइन में बन के रेडी हो जाएगा। तो अब ये देखिए एक रेडी हो गया है, इसको मैं सूखने के लिए छोड़ दूंगी। यहाँ पर आप जो पुट्टी है उसके अंदर फेविकॉल ज़रूर डालना। अगर आप फेविकॉल नहीं डालोगे तो ये सूखने के बाद ना झड़ने लग जाएगी, तो इस चीज़ का आप थोड़ा सा ध्यान रखिएगा।
और जब इतना काम हो जाएगा उसके बाद हम करेंगे इसमें पेंट। और पेंट मैं यूज़ करती हूँ एक्रेलिक कलर्स, तो वो बहुत अच्छे से उनका जो कलर है वो बहुत निखर के आता है। तो यहाँ पर मैं ना जो भी कलर एक बार यूज़ करती हूँ तो जहाँ जहाँ मुझे वो कलर करना होता है मैं एक साथ ही कर लेती हूँ, ताकि जो ब्रश है ना बार बार मुझको धोनी ना पड़े। और उसके बाद मैं दूसरा जो कलर है वो उठाती हूँ और उसको भी फिर जहाँ मुझे करना होता है वो एक बारी में ही कर लेती हूँ। तो ऐसे करके जो है कि काम भी जल्दी होता है और जो है कि बार बार ये ब्रश होती है ना, इसको धोना नहीं पड़ता है। तो ये थोड़ा सा सुविधाजनक है। अगर आप इस टिप को फॉलो करते हैं तो बहुत अच्छी बात है, अगर नहीं करते हैं तो आप ऐसे कीजिए, आपका जो काम है वो थोड़ा आसान हो जाएगा। और जब ये देखिए मेरा पेंट अच्छे से सूख गया था, उसके बाद मैंने फेविकॉल की सहायता से इसके ऊपर मिरर लगा दिए हैं। और मिरर जब कलर वाली जगह पे लगते हैं तो बहुत ही खूबसूरत लगते हैं। और वही बात है कि जितने ज़्यादा मिरर होंगे उतने ही ज़्यादा खूबसूरत दिखेंगे। तो आप जितने जैसे मिरर लगाने चाहें उतने लगा सकते हैं। तो छोटे बड़े जैसे भी मिरर हों खूब पास-पास भी लगा सकते हैं अगर आपके पास बहुत ज़्यादा मिरर हैं तो। तो ये बहुत ही सुंदर डेकोर पीस रेडी है। और ये वीडियो आपने नहीं देखा है ना मटकी वाला DIY, तो आप ज़रूर देखिएगा। मैं आपको डिस्क्रिप्शन में लिंक डाल दूंगी या फिर एंड स्क्रीन में भी इसको लगा दूंगी।
What's up is down, what's left is right. Chasing stars and holding you. I can't see the end, but we'll see it through.
और अब बनाते हैं दूसरा वाला DIY. ये भी बहुत ही सुंदर रेडी होता है। बस आप डो बना के रेडी कर लीजिए, फिर तो इसमें बिल्कुल भी टाइम नहीं लगेगा। अगर आपका डो यानी जो पुट्टी का आपने डो है या आपने जो इसका पेस्ट है ये अच्छे से बनाया है ना, तो आपको इसमें काम करने में बहुत ही मज़ा आएगा और साथ ही काम भी बहुत ही फिनिशिंग के साथ होगा। बिल्कुल ही आपका ऐसा काम नहीं होगा कि बिल्कुल भी टेढ़ा मेढ़ा हो। तो बस आप इन चीज़ों की प्रिपरेशन अच्छे से कर लिए कर लीजिए, बाकी तो सारी चीज़ें हो जाती हैं। तो यहाँ पर मैं एक बहुत ही प्यारा सा इस पे बर्ड बना रही हूँ, बहुत ही सुंदर लगता है वो बर्ड और आजकल उसका बड़ा ट्रेंड है, आपको हर जगह वो मिल जाएगा। तो इसको देखिए पुट्टी का मैंने डो लिया है और उसको अ, क्या करना है कि थोड़े ऐसे लंबाई के अंदर आप ऐसे बना लीजिए। और ये जो डक है ना, ये भी मैंने ही बनाया था बहुत समय पहले, कप से, टूटा हुआ कप था उससे मैंने पुट्टी से ही बनाया था। तो अब ये देखिए थोड़ा सा मैंने डो लिया है, मतलब हाफ हाफ करके लेना है, ऐसा ना हो कि कहीं ज़्यादा कहीं कम। और यहाँ पर देखिए मैंने दो साइड में ऐसे लंबाई के अंदर मतलब ओवल शेप में साइड में लगा दिए हैं। ग्लू लगाना है पहले, उसके बाद फिर आप ये डो लगा सकते हैं। वैसे इस पुट्टी के अंदर भी मैंने ग्लू डाला है तो इसमें कोई मतलब दिक्कत नहीं आती है, चिपक जाते हैं ये चीज़ें। और अब इस सेंटर में मैंने ना एक मार्किंग लगाई है ताकि जो की चीज़ें हैं ना एकदम प्रॉपर बनेंगी। और उसके बाद ये देखिए थोड़ा सा ऐसे लीफ की टाइप में हमको ऊपर की साइड में इसको ऐसे लगाना है। तो ये बहुत ही सुंदर एक आउल बनेगा और बहुत ही प्यारा लगता है। और वैसे भी आउल घर में रखना बहुत ही अच्छा होता है। तो थोड़ा सा ना इसको ऊपर की साइड में इसके जो कान हैं ऊपर खड़े कर देंगे, तो जैसे जैसे ये पुट्टी सूखेगी ना ये बिल्कुल सेट हो जाएंगे।
और अब फिर से इसकी हम थोड़ी सी पुट्टी लेंगे और उठी हुई आइज़ इसकी बनाएंगे। तो आप चाहें तो कोई डिब्बी से इसको ऐसे दबा दें, लेकिन मैं थोड़ी सी ना उभरी हुई आइज़ बना रही हूँ। तो इसको आप ऐसे करके लगा दीजिए, तो बहुत ही सुंदर ये आइज़ लगेंगी इसकी। मोटी-मोटी आंखें होती है ना आउल्स की, तो ऐसी ये आंखें रेडी हो जाएंगी। तो ये काम करने में बड़ा ही मज़ा आता है मुझको। और देखिए आप जब भी ये पुट्टी का काम करें तो हाथों में थोड़ा-सा ऑयल लगा लें। इससे क्या होगा कि आपका जो हाथ है ना उस पे साफ़ भी रहेंगे, साथ के साथ उस पे आपकी जो पुट्टी है वो चिपकेगी नहीं। और बस जैसे मैं यहाँ पर बना रही हूँ ना, आप ऐसे ही चीज़ें बना लें तो बहुत ही प्यारी चीज़ें ये रेडी हो जाएंगी। आपके घर में ये रखा हुआ भी बहुत सुंदर लगेगा और बहुत ही आप इसको यूज़ भी ले सकते हैं। चाहे तो आप इसमें प्लांटर्स रख सकते हैं या फिर आप अपने बच्चों के स्टडी रूम में रख दें, पेंसिल वगैरह रख दें, जो चीज़ें रखना चाहें वो आप रख सकते हैं। तो ये काम थोड़ा-सा मतलब धीरे-धीरे करेंगे, लेकिन मज़ा बहुत आता है। मुझे तो पर्सनली पुट्टी का जो ये काम करती हूँ ना, मुझे बहुत अच्छा लगता है। तो बस ऐसे करके हमने ये रेडी कर दिया है। आप जहाँ आपको लगता है ना कि चिपकने में थोड़ी दिक्कत हो रही है तो वहाँ आप ग्लू लगा के उसको सेट कर दें। और एक चीज़ और, अगर आपकी पुट्टी में आप काम करते हैं और कहीं पर उसमें एक क्रैक आ जाती है बाई चांस, लेकिन क्रैक आएगा नहीं अगर आपने पुट्टी का डो खूब अच्छे से मला है तो, लेकिन फिर भी मान लीजिए क्रैक आ गया तो उस क्रैक के अंदर आप फेविकॉल भर दें तो बिल्कुल एकदम बिल्कुल वो क्रैक नज़र नहीं आएगा। तो अब ये देखिए इसकी आइज़ भी बन गई हैं, इसका जो नाक है वो भी हमने बना दिया है। और अब बारी आती है इसके पैर बनाने की, और ये देखिए इसके पैर भी रेडी हो गए हैं। जब ये सारा काम हो जाए उसके बाद इसको आप छोड़ दीजिए, मतलब रात भर के लिए तो आप छोड़ ही दीजिए। बहुत अच्छे से ये पुट्टी जब सूख जाएगी उसके बाद आप इसका जो भी पेंटिंग डेंटिंग जो भी करनी है वो आप बाद में कीजिए। अभी ये गीला है तो अभी इसको हम कुछ भी टच नहीं करेंगे, जैसा ये खड़ा हुआ है ऐसे ही हम छोड़ देंगे। और जब ये थोड़ी-सी गीली हो ना, जब भी आप किसी आ, कोई शार्प ऑब्जेक्ट से, कोई भी मतलब ऐसी नुकीली चीज़ से आप ऐसे निशान बना दीजिए तो ये जो है कि बहुत ही सुंदर आएगा। तो अब ये देखिए मैंने चक्कू की सहायता से ऐसे ही निशान बना दिए हैं। तो बस इसके ऊपर अब मैं पेंट करूँगी सुबह, और अभी काफ़ी रात हो गई थी और अब मैं इसका जो है काम है वो नेक्स्ट डे करूँगी। तो ये देखिए दोस्तों, बहुत ही खूबसूरत सा एक आउल रेडी हो गया है और बिल्कुल भी टाइम नहीं लगा है, ये मात्र 10 मिनट में रेडी हो गया था अगर डो पहले से आपने रेडी किया है तो।
तो डो ही बनाना थोड़ा सा मैशी काम लगता है, बाकी उसके बाद आपका कोई भी काम ऐसा नहीं है जो कि गंदगी फैलाएगा। और बस इसके ऊपर जब ये अच्छे से सूख गई थी पुट्टी, उसके बाद मैंने इस पर कलर कर दिया है। कलर आप अपनी मर्ज़ी के अनुसार करें, थोड़े से वाइब्रेंट कलर करेंगे तो थोड़ा सा लुक अच्छा आएगा। तो बस दोस्तों, वीडियो काफ़ी बड़ी हो चुकी है और अब मैं आपसे इजाज़त लेती हूँ। मिलूँगी आपसे नेक्स्ट वीडियो में, लेकिन जाते जाते एक चीज़ कहूँगी कि वीडियो पसंद आई हो तो लाइक करके शेयर कीजिएगा। चैनल पे पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा।
Keep the ground in sight. Fly forever if you keep it tight.
तो चलिए दोस्तों, मिलेंगे आपसे नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए आप अपना ध्यान रखें, खुश रहें, मस्त रहें। Bye bye.